किछीए है कि का जैङन जैइनलैंद कैसे हो सभी आज बात करा आगा उपने रास्ताने की मेरिट की बात कराया कि कितनी मेर्ट जास करें तो मैरिट की बात करआं तो लगबग जैनरल की बात करें तो 250 से अगर के उपर मांड रहा है तो मैंने physical कि तयारी करणी चीह है कि इतनी कम में rate कत्रा 250 से जाएगा अगर 0.20 4.4 नमर मांड रहा है तो मैं हिफिजिकल की तयारी करणी चीह है इतनी निची में rate कत्रा जाओगी देखो rate की वर्ति भी होई है आधा बेर्थी जो रीट का था था वह SI की बर्तिक अंद्र बैठे हैं और रेस की बर्ति का जो बेर्थी था खेल भी SI बर्ति के अंद्र बैठे हैं तो जैंगा बड़ी अनमर मणे रहे हैं वह ऐसा ही बढ़ती हो एक्जाम देड़ने कौन जाओ है और त्यारी सब ने पतो है कि एक्जाम में कोई कौन कैस करें एक्जाम की जी आयो जैने अगर पूछा जैंकि बढ़ी है त्यारी ही लगबग अगर 7-8 मेन एक सालों ही त्यारी करें तो वह भी लगबग 200 नमर ही बता रह तो कहेंके लिए मैं सबने यह केनी जाओंगा कि आप फिजिकल की तारी एकदम मन लगा की करो अगर 250 से 240 नमर भी मढ़ रहा है तो हार मत मानों वेकेंसी बहुत जाता है कह रहा है कि पेपर आउट हो जो की पेपर आउट हो जो कोई पेपर आउट कोनी हो जो मतलब सपोज क है कि एकदम फिजिकल की त्यारी करो पिछली बार भी को ज्यादा मेरिट ओणती पिछी बार दो पेपर वीजी हो अब कि अगर जो अंदर जाकी देखांगे पेपर न पतोचालागा उगर जो पेपर देवा ने जना तरह बड़ा सा लोने तो वह भी गलत हो जाओं तो जो एक्जाम मौल का अंदर बैठा है तो उनी पतोचाला के पेपर की सोगो तो मेरो तो यह कहनू है 240-250 मुझे रहे हैं वेवी फिजिकल की त्यारी मनलग आकी करो जगा बढ़िया नमबर मनलग रहा है वह अब रीट की भरती मनलग हो जाओगा आरेक्स की त्यारी करें रहा है अरेकस की जो त्यारी करें हुँए 240-250 नमबर मनलग रहा है अब बढ़िया एक्तम फिजिकल की त्यारी करो और स्वेप अंदर अलग हो जाओ और त्यारी करता रो गटियां ठीक है जैहिंट